Hello friends, welcome to sonam fashion. Boat neck blouse design बनाएंगे। blouse के बैक पार्ट की लंबाई ली है चौदह इंच, शोल्डर साढ़े छः इंच, आर्म होल साढ़े छः इंच, सीना दस इंच एंड कमर के लिए साढ़े नौ इंच लिया है। गले की मार्किंग करेंगे तो बोट नेक के अकॉर्डिंग गले की चौड़ाई रखी है मैंने यहाँ पर सवा तीन इंच। गले की लंबाई के लिए दस इंच पर निशान लगाया है। नीचे की तरफ से भी गले की चौड़ाई हमें सवा तीन इंच रखनी है। इसके बाद एक निशान लगाएंगे ऊपर की तरफ से तीन इंच पर और इसे बोट नेक का शेप दे देंगे। अब इसी निशान से नीचे देखिए हमें कुछ इस तरीके से गोलाई का शेप दे देना है। गले की मार्किंग हो चुकी है, इसी मार्किंग पर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इसे साइड में करेंगे। इसके बाद सबसे पहले लेंगे हम मेन फैब्रिक। मेन फैब्रिक के ऊपर हमें अस्तर को रखना है। अच्छे से सेट कर लेंगे मेन फैब्रिक एंड अस्तर को और इसे सिक्योर करने के लिए हम इसमें पिन अटैच कर लेंगे। सबसे पहले गला रेडी करना है तो उसके लिए देखिए हमें गले के किनारे एक सिलाई लगानी है। सिलाई हम यहाँ पर एक पैर या हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए लगाएंगे। जिस शेप में हमने गले की कटिंग की है सेम उसी शेप में हम गले के किनारे सिलाई लगाते आएंगे। सिलाई लगाने के बाद गले के अंदर का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट करके निकाल देंगे। सारा एक्स्ट्रा कपड़ा कट करने के बाद हम लगाएंगे इसमें छोटे-छोटे से कट। कट लगाते टाइम हमें याद रखना है कि सिलाई वाला धागा हमारा नहीं कटना चाहिए। इसके बाद देखिए एक सिलाई हम इसमें नीचे कमर की तरफ लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद देखिए हम इसे कुछ इस तरीके से हाथ की हेल्प से पलट कर सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से सीधा कर लिया है। अब हम इसके ऊपर एक सिलाई और लगाएंगे फिनिशिंग के लिए। तो फिनिशिंग वाली सिलाई हम यहाँ गले के बिल्कुल किनारे लगाएंगे और अस्तर को अच्छे से दबाते जाएंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर नहीं दिखना चाहिए गले की साइड, और इसके ऊपर हमें एक सिलाई लगाते आना है। गला कंप्लीट है। एक सिलाई लगा लेंगे हम नीचे कमर की साइड।
इसे उल्टा करेंगे और साइड से भी हम स्टिच लगा लेंगे। दोनों साइड में हमें सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद दोनों साइड जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे कट करके निकाल देना है। अब लगाएंगे हम इसमें बैक टक्स के लिए निशान, जो कि हमें नीचे बीचों बीच सेंटर से दोनों साइड साढ़े चार इंच पे लगाना है। बैक टक्स की लंबाई रखेंगे हम चार इंच और इसी निशान से पलटते हुए हम इसमें बैक टक्स की सिलाई लगा लेंगे। सेम इसी तरीके से हमें दूसरे बैक टक्स की सिलाई भी लगा लेनी है। इसी साइड में करेंगे। डिजाइन बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर पिंक कलर के चौकोर शेप में कटे हुए कपड़े लिए हैं। एक की लंबाई रखी है ढाई बाई ढाई इंच और दूसरे की लंबाई रखी है दो बाई दो इंच। सबसे पहले जो हमने दो बाई दो इंच के फैब्रिक के पीस लिए हैं, इन्हें हम ट्रायंगल शेप देंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई के बाहर का एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके निकाल देंगे। इसको जो हमने ढाई बाई ढाई इंच के फैब्रिक पीस लिए हैं, इन्हें हम सबसे पहले ट्रायंगल्स के रूप में देंगे। ट्रायंगल को हमें दोनों तरफ से पलटते हुए कुछ इस तरीके की डिजाइन बना लेनी है और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इनका भी जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे कट करके निकाल देना है। सेम इसी तरीके से हमें सभी डिजाइन्स बनाकर रेडी कर लेनी है। इन्हें साइड में करेंगे। अब लेंगे हम blouse को। blouse में देखिए गले में अंदर की तरफ जो हमने नीचे के साइड डिजाइन बनाया है उसमें हम ट्रायंगल्स को रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। एक एक करके सभी ट्रायंगल्स को रखते जाना है और इसके ऊपर सिलाई लगाते आनी है। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमने ट्रायंगल्स को अटैच कर लिया है इसके ऊपर। इसके बाद जो हमने और डिजाइन बनाए थे उन्हें देखिए हमें कुछ इस तरीके से रखना है। तीन डिजाइन को रखना है पास पास और इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है।
तीन डिजाइन्स को लगाने के बाद देखिए हम देंगे थोड़ा सा गैप लगभग सवा से डेढ़ इंच का और फिर से हम इसी तरीके से हम तीन डिजाइन को और लगा लेंगे। इसके बाद हमें फिर से गैप देना है एक सवा से डेढ़ इंच का और हमें फिर से डिजाइन को लगा लेना है। सेम इसी तरीके से देखिए हमें गले के किनारे सारे डिजाइन्स को लगा लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी डिजाइन्स को अच्छे से अटैच कर लिया है। इसके बाद मैंने ली है यहाँ पर ये गोल्डन कलर की लेस। लेस को हम गले के किनारे अटैच करेंगे। तो यहाँ पर लेस को हमें बिल्कुल भी खींचना नहीं है, बस हल्के हाथों से लेस को सेट करते हुए ये जो blouse में कॉर्नर है वहाँ पर हमें लेस को मोड़ देना है और सेम गले के शेप में हमें लेस को अटैच कर देना है। इसके बाद जो डिजाइन्स बनाई थी डिजाइन्स के ऊपर हमें लेस को रखना है ताकि डिजाइन वाला एक्स्ट्रा कपड़ा ना दिखे और लेस के नीचे अच्छे से दब जाए। सेम इसी तरीके से देखिए हमें पूरे गले में लेस को लगा लेना है। लेस लगाकर कंप्लीट कर ली है। इसके बाद मैंने यहाँ पर ली है एक सो बटन। सो बटन को देखिए हम यहाँ पर टक कर देंगे अच्छे से। बटन को टक कर दिया है। इसके बाद लिए है मैंने यहाँ पर ये गोल्डन कलर के बीड्स और बीड्स को देखिए हमें इन डिजाइन के ऊपर अच्छे से टक करना है। तो मैं यहाँ पर तीन डिजाइन में आपको बीड्स को टक करके बता रही हूँ। ये देखिए बाहर के साइड में टक करना है बीड्स को। इसके बाद देखिए हमें पूरी डिजाइन में सेम इसी तरीके से बीड्स को टक कर लेना है। हमारे डिजाइन बनके कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो पसंद आए या थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।